Hello friends, welcome to study news. अभी हाल ही में Kozhikode International Airport के runway पर एक मेजर airplane accident हुआ है। ये Calicut केरल में स्थित है। इस airplane accident में आपको एक शब्द बहुत सुनने को मिल रहा होगा, tabletop airport. ये tabletop airport होता क्या है, इस एक्सीडेंट की वजह इसे क्यों बताई जा रही है, एयरप्लेन को एक्सीडेंट से कैसे बचाया जा सकता था, और भारत में ऐसे कितने एयरपोर्ट्स हैं जो tabletop airport हैं। तो इस वीडियो में हम इन्हीं सब बातों पर चर्चा करेंगे। So let's start. Map में आपको ज़्यादा समझ में आएगा। देखिए ये है हमारा भारत, और फिर यहाँ जूम करने पर ये है केरल, और ये है Calicut International Airport जो Kozhikode पहाड़ियों पर है, इसीलिए इसे Kozhikode International Airport भी कहते हैं। पहाड़ी पर होने की वजह से ही यहाँ पर tabletop airport बनाया गया है। Tabletop airport पहाड़ियों या पठारों पे ही बनाई जाती है। प्लेन पर या समतल भूमि पर काफ़ी जगह मिल जाती है, जिसके कारण र-, runway लंबा बनाया जा सकता है। लेकिन ऐसी जगहों पे runway काफ़ी छोटा होता है और दोनों छोरों पर घाटियाँ होती हैं। ये एक्सीडेंट 7 अगस्त को Air India Express की Boeing सात सेवन थ्री सेवन थी, जो Dubai से Kozhikode airport के लिए आ रही थी। ये एक स्पेशल फ़्लाइट थी Vande Bharat की, जो repatriation flight थी फ्रॉम Dubai टू Kozhikode. इसमें टोटल 174 यात्री, 10 बच्चे, 2 पायलट और 4 cabin crew भी थे। ये Kozhikode airport पे सात बज के चालीस मिनट पर उतरा और runway के एंड में जा पहुंचा और सेफ्टी एरिया के बाहर जाते हुए वैली में जाके गिर गया। इसके गिरते ही प्लेन का आगे का हिस्सा टूट गया, जिसकी वजह से दोनों पायलटों ने अपनी जान गंवा दी। कई passengers मारे गए और कुछ घायल भी हुए इस एक्सीडेंट में। इसी दुर्घटना के लिए एक नाम आ रहा है बार बार, जिसका नाम है tabletop airport. तो tabletop airport होता क्या है और ये कितने हैं भारत में? देखिए, tabletop airport ऐसे एयरपोर्ट्स को कहते हैं जो पठार या पहाड़ी इलाकों में बनाए जाते हैं, जो प्लेन ज़मीन से या समतल ज़मीन से काफ़ी ऊंचाई पर होता है। ऐसे airport के runway के दोनों छोर पे वैली होती है या घाटी होती है। देश में ऐसे tabletop airports कई हैं, जिसमें मिज़ोरम के लिंगपुई है, हिमाचल प्रदेश में भी शिमला और कुल्लू में है, सिक्किम के पाक्योंग में है, कर्नाटक के मंगलुरु में है, और Kozhikode और कन्नूर ये दोनों ही केरल में हैं।
अभी सिर्फ 10 साल पहले ही 22 मई 2010 को मंगलुरु में ऐसी ही दुर्घटना हुई थी। इसी समय पायलट्स के हाईलाइटेड ऑपरेशन रिस्क के बारे में भी बताया गया था। उस समय भी Dubai से मंगलुरु जा रही एक Air India Express की फ़्लाइट ने runway पर उतरते समय runway को ओवरराइड कर दिया था। उस दौरान भी एयरप्लेन ने एक एंटीना को टक्कर मारी थी, फिर खाड़ी में जाके गिर गई थी, जिसके बाद उसमें आग लग गई थी। उसमें 160 यात्री सवार थे, जिसमें से एक सौ अट्ठावन ने अपनी जान गंवा दी थी। इस मामले ने ऐसे हवाई अड्डों के संचालन की प्रकृति पर ध्यान केंद्रित किया था, खासकर छोटे runway वाले एयरपोर्ट्स पर। Kozhikode में भी दो runway हैं, जिनकी लंबाई 2700 मीटर और 2860 मीटर की है। ये पहले 2860 मीटर की थी, पर runway एंड सेफ्टी एरिया सुरक्षा सुविधा के चलते इन्हें थोड़ा छोटा कर दिया गया। Tabletop airport पर 90 मीटर का एक ओवरराइड रेंज अनिवार्य है, जबकि पायलट्स को लगभग 240 मीटर की ज़रूरत होती है। अब एक प्रश्न आता है कि क्या ग्राउंड स्ट्रक्चर्स की वजह से ये एक्सीडेंट हुए या इसमें कुछ सेफ्टी भी बेहतर की जा सकती थी। देखिए, इस airport पर यूएसए में जितने भी इस प्रकार के airport हैं, वहाँ पर एक प्रणाली यूज की जाती है जिसका नाम है ई एम ए एस, जिसे इंजीनियर मटेरियल अरेस्टिंग सिस्टम कहा जाता है। इसमें बेस को इंजीनियर हल्के और क्रूसेबल सेलुलर सीमेंट या कंक्रीट से बनाते हैं। इसकी वजह से runway के सिरों पर इसका उपयोग runway के सिरों पर किया जाता है। यह एक सुरक्षा अवरोधक के रूप में कार्य करता है और सफलतापूर्वक एक विमान को रोक देता है। Runway के किनारे जाते ही एरोप्लेन के पहियों में इस सिस्टम की वजह से काफ़ी फ्रिक्शन होता है, जिसकी वजह से एरोप्लेन जल्दी रुक जाता है। भारत में भी ओवररन होने वाले एयरप्लेन के लिए इस व्यवस्था का उपयोग किया जा सकता था। इस व्यवस्था से जो 240 मीटर की ओवरराइड की प्रॉब्लम है, उसे 75 मीटर में तय किया जा सकता है। तो ये थी पूरी जानकारी tabletop airport के बारे में और इस एक्सीडेंट के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.